गुड मॉर्णिंग बच्चो आज हम सीखेंगे रूमान नमबर्स आपने पहले भी रूमान नमबर्स याद करें चुटी क्लासेस में बट अब आपको याद करने की कोई जवत नहीं है चस्ट आपको ये टेबल याद करनी होगी और ये टेबल अगर आपको याद है तो आप इसली किसी भी नमबर को रूमान नमबर्स में लिख सकते हैं सो लेट सी है क्या ये टेबल वन को देनोट करने के लिए रूमान नमबर्स क्या होते हैं जिसमें हम मैस की लैंग्वेज को इंग्लिश की लैंग्वेज में लिखते हैं किसमें इंग्लिश के या आप देख सकत रोमन नमबर कहते हैं तो 1 को हम क्या लिख सकते हैं I 5 को V 10 को X 50 को L 100 को C 500 को T और एक और होता है 1000 1000 को हम लिखते हैं M तो यह अगर आपको टेबल याद है तो आप easily किसी भी नमबर को रोमन नमबर में लिख सकते हैं एक बार अकेन रिपीट कर लेते हैं 1 को I 5 को V 10 को X 50 को L 100 को C अगर आपको 100 तर भी याद है इस एनफ आप यह 5 लेटर्स भी याद कर सकते हैं बस 1 को I 5 को V 10 को X 50 को L 100 को C आपने रोमन नमबर अल्रेडी पढ़ चुके हैं एक पार हम 1 to 10 रिपाइस कर लेते हैं तो 1 को हमने क्या बोला? 2 को Double I 3 को Triple I 4 को 1 I और 5 V 5 को V 6 को V I 7 को V Double I 8 को V Triple I 9 को I X 10 को X ये सारे रोमन नमबर किसमें हैं ये? I V और X में नाव आप देखते हैं कि हम रोमन नमबर बिना याद करें भी कैसे निकाल सकते हैं तो सब्पोस मैं पास कोई रोमन नमबर लिखाए है V I अब मुझे पता करना है कि आखर उसको नमबर में क्या बोलेंगे? V I तो इस तरीके से जब लिखा हो V क्या है आपका? 5 I क्या है आपका? 1 तो पहले 5 लिखा है फिर 1 लिखा है पहले बड़ा लिखा है फिर छोटा लिखा है तो इस कंडिशन में इसका रोमन नमबर होगा 5 प्लस 1 पहले बड़ा लिखा है बाद में छोटा लिखा है तो इसको नमबर में निकालने के लिए हम 5 प्लस 1 एड़ कर देंगे? 5 प्लस 1 इन दोनों नमबर को आपस में एड़ कर देंगे और हमें पता चल जाएगा कि यह इसको नमबर में क्या बोलती है? तो आपको पहला रूल समझ में आया कि जब आपका पहले बड़ा है फिर छोटा है पहले 5 लिखा है फिर वार में 1 लिखा है तो इसको नमबस में निकालने के लिए हम 5 प्लस 1 करेंगे डाट इस 6 या अभी मुझे नमबर दे रखा है रूमन नमबर बताना है तो सब्पोस 6 है 6 को हम इस तरीके से तोड़ेंगे कि हमें ये पता है हमें पता है कि I को हम 1 बोलते हैं 5 को हम भी बोलते हैं तो 6 को हमें इस वे में तोड़ना है कि that is 5 प्लस 1 आप 6 को इस वे में तोड़ेंगे कि 3 प्लस 2 फिर आपको पता तो नहीं है न 3 को हम क्या बोलेंगे 5 को बॉलते हैं Mm ї आई वेस बोलते हैं और आपको 1 को हम carrot पता तो क्या पता चल सेफ के सिक्सको अम G His निकालने का, suppose ये लिखा हुआ है 1, I और X, अब आपको बताना है किसको numbers में क्या बोलेंगे तो I और X, पहले I लिखा है, फड़ाफ़र समादे दिमाख में आ जाना चाहिए, I किसको बोलते हैं, 1 को X किसको बोलते हैं, 10 को Now, अब हम add कर सकते हैं, या subtract कर सकते हैं, तो second rule जो है आपका, ये 1 पहले लिखा है, 10 बात में लिखा है, means पहले छोटा लिखा है, बात में बड़ा लिखा है तो इसको numbers में निकालने के लिए हम 10 में से 1 subtract कर देंगे, क्या कर देंगे 10 में से 1 subtract, that is 9, means i x को हम numbers में क्या बोलते है 9 अगर आपका यहां बड़ा है, यहां चोटा है, means आपको add करना है और अगर यहां चोटा है, यहां बड़ा है, means आपको subtract करना है क्योंकि आप 10, 1 में से 10 तो subtract करेंगे, नहीं, 10 में से 1 तो subtract करेंगे, तो 10 minus 1, that is 9, one more example लेते है यह लिखा हुआ है, i और v तो i और v को कैसे करेंगे i क्या है हमारा 1, v क्या है हमारा 5, that is 5 minus 1 4, so i v को हम numbers में क्या बोलते है 4, अब suppose number आपको दे रखा है, और आपसे कहा जाए, roman number में लिखो इसे तो roman numbers में लिखा suppose हम 9 को हमें किसमें लेना है लिखना है, roman numbers में अब हम 9 को क्या लिख सकते है एक तो लिख सकते है, 5 plus 4 एक क्या लिख सकते है, 10 minus 1 but 5 का हमें पता है 4 का नहीं पता, this means हम यह नहीं लिखेंगे क्या लिखेंगे, 10 minus 1 क्योंकि इसमें में 10 का भी पता है और 1 का भी पता है अब 10 क्या है हमारा X 1 क्या है हमारा I बट हम सब्ट्रैट कर रहे हैं इट मीज आई क्या लगेगा हमारा पहले लगेगा अगर हम एड करेंगे तो I हमारा बात में लिखेगा और अगर हम सब्ट्रैट करेंगे तो I हमारा पहले लगेगा तो यह है आपका second rule जिसमें हम numbers को subscribe करके किसी भी number का Roman number निकाल सकते है अब हम next rule देखते है next rule क्या है suppose मुझे x, i, v यह लिखा हुआ है इसको मुझे numbers में बताना है तो कैसे बताऊंगी मैं x क्या है आपका 10 i क्या है आपका 1 v क्या है आपका 5 बस आपको यह पता होने चाहिए कि x को मैंने आपको पहले भी याद कराया है 1, i, 5, v, 10, x, 50, l, 100, c बस आपको 100 तक भी याद है it's enough x को 10 बोला, i को 1 बोला, v को 5 बोला अब नाव इसको numbers में कैसे लिखेंगे तो देखिए पहले rule में हमने add किया क्योंकि उसमें पहले बढ़ा था फिर छोटा number था it means हम add करेंगे second rule में पहले छोटा था फिर बढ़ा था means हमने subtract किया आप इस rule में क्या करेंगे 10 हमारा as it is लिखा रहेगा add का sign लगाएंगे हम और फिर वोगी condition आ रही है ये 1 छोटा है 5 क्या है आपका बढ़ा क्या है 5 बढ़ा it means 5 में से क्या subtract कर देंगे हम 5 minus 1 तो क्या हो जाएगा 10 plus 4 that is 14 तो आया समझ में आपको कि क्या किया मैंने 10 जैसे लिखा हुआ है as it is वोई लिखा रहे ने दिया plus का sign लगाया then given और ये 5 आप पहले ही रूल पढ़ चुके है कि जब ये छोटा नमबर पहले है और 5 बढ़ा नमबर बात में है it means हम क्या करेंगे subtract 10 plus 5 minus 1 that is 14 और 14 it means xiv numbers में क्या लिखते है 14 और 14 को roman numbers में क्या लिखते है xiv एक और example लेते हैं जैसे हम मुझे 19 को roman numbers में 19 को मैंने break किया 10 plus 9 then और break करूंगे क्यों मुझे 10 को roman numbers में लिखना आता है बढ़ 9 को तो आता नहीं है तो 10 को तो मैं break करूंगी नहीं 9 को क्या लिख सती हूं है 10 minus 1 10 minus 1 वैसे ही condition आगी जैसे आपकी उपर आई थी 10 plus 10 minus 1 हम इस 10 को क्या बोलेंगे हम x और 10 minus 1 इस 1 को पहले लिखेंगे 10 बाद में लिखेंगे तो 1 को हम i बोलते है और 10 को x 19 को क्या बोलते हम x i x roman numbers में कैसे लिखेंगे 19 को x i x चलिए एक और rule देते है एक और rule क्या है suppose यह लिखा है दो बार i अब इसको दो बार i लिखा है तो इसको हम क्या बोलेंगे रोभान numbers में क्या बोलेंगे इसको i two times repeat हो रहा है means 1 i को हम 1 बोलते है और दूसरे i को भी 1 तो 1 plus 1 that is 2 अब suppose x तीन बार repeat हो रहा है means x को हम क्या बोलते है 10 10 plus 10 plus 10 that is 30 बोलती, suppose आपका V V तीन मार record हो रहा है हुआ हुआ है